या देवी सर्वभूतेषु माँ चंद्रघंटा रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। राधे राधे। नमस्कार दोस्तों, नवरात्रि के तीसरे दिन की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, आज हम सुनाएंगे नवरात्रि के तीसरे दिन सुनी जाने वाली maa chandraghanta ki katha. दोस्तों, नवरात्रि के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा अर्चना की जाती है। दोस्तों, जो व्यक्ति नवरात्रि के तीसरे दिन maa chandraghanta ki katha सुनते हैं, माँ उनकी हर मनोकामना पूर्ण करती हैं। तो दोस्तों, आप सच्ची भक्ति और श्रद्धा के साथ इस कथा को जरूर सुने। वीडियो को शुरू करें इससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जो हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, नवरात्रि के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा की जाती है और व्रत रखा जाता है। माँ के इस रूप की सच्चे मन से पूजा करने से रोग दूर होते हैं और शत्रुओं से भय नहीं होता है और लंबी आयु का वरदान भी मिलता है। इसके साथ ही माँ आध्यात्मिक शक्ति, आत्मविश्वास और मन पर नियंत्रण भी बढ़ाती है। माँ चंद्रघंटा शेर पर सवारी करती हैं और उनके दसों हाथों में अस्त्र शस्त्र हैं। माँ के माथे पर चंद्रमा विराजमान है, जो उनका रूप और भी सुंदर बनाता है। तो चलिए सुनते हैं maa chandraghanta ki katha, जो इस प्रकार है। हिंदू शास्त्र के अनुसार जब देवताओं और असुरों के बीच लंबे समय तक युद्ध चल रहा था, तब असुरों का स्वामी महिषासुर ने देवताओं पर विजय प्राप्त कर इंद्र का सिंहासन छीन लिया और खुद स्वर्ग का स्वामी बन बैठा। इसे देखकर सभी देवतागण काफी दुखी हुए। स्वर्ग से निकाले जाने के बाद सभी देवतागण इस समस्या से निकलने के लिए त्रिदेव ब्रह्मा, विष्णु और महेश के पास गए। वहां जाकर सभी देवताओं ने असुरों के किए गए अत्याचार और इंद्र, चंद्रमा, सूर्य, वायु और अन्य देवताओं के सभी छीने गए अधिकारों के बारे में भगवान को बताया। देवताओं ने कि महिषासुर के अत्याचार के कारण स्वर्गलोक तथा पृथ्वी पर अब विचरण करना असंभव हो गया। तब ये सुनकर ब्रह्मा, विष्णु और भगवान शिव शंकर अत्यंत ही क्रोधित हो गए। उसी समय तीनों भगवान के मुख से एक ऊर्जा उत्पन्न हुई। देवता गणों के शरीर से निकली हुई ऊर्जा भी उस ऊर्जा से जाकर मिल गई। ये ऊर्जा दसों दिशाओं में व्याप्त होने लगी। तभी वहां एक कन्या उत्पन्न हुई। तब शंकर भगवान ने देवी को अपना त्रिशूल भेंट किया। भगवान विष्णु ने उन्हें अपना चक्र प्रदान किया। इस तरह से सभी देवताओं ने माता को अस्त्र शस्त्र देकर सजा दिया। इंद्र ने भी अपना वज्र एवं ऐरावत हाथी भी भेंट कर दिया। सूर्य ने अपना तेज तलवार और सवारी के लिए शेर प्रदान किया। तब देवी सभी शस्त्रों को लेकर महिषासुर से युद्ध करने के लिए युद्ध भूमि में आ गई। उनका ये विशाल रूप देखकर महिषासुर भय से कांप उठा। तब महिषासुर ने अपनी सेना को मां चंद्रघंटा पर हमला करने के लिए कहा। तब देवी अपने अस्त्र शस्त्र से असुरों की सेना को पल में नष्ट कर दिया। इस तरह से मां चंद्रघंटा ने असुरों का वध करके देवताओं को अभय दान देते हुए अंतर्ध्यान हो गई। तो बोलिए मां चंद्रघंटा की जय। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कमेंट में जय मां चंद्रघंटा अवश्य लिखिए। राधे राधे।